प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री तथा विदेश मंत्री एवं हिमाचल के मुख्यमंत्री तथा लाहौल स्पीति के पुलिस अधीक्षक के भारतीय सेना में चीनी सेना की घुसपैठ को लेकर दिए गए बयानों में विरोधाभास को लेकर कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि रक्षा मंत्री तथा विदेश मंत्री चीनी सेना की घुसपैठ की बात कह रहे हैं और देश के प्रधानमंत्री घुसपैठ से इनकार कर रहे हैं और ऐसे विरोधाभासी वक्तव्यों से देश की जनता वस्तुस्थिति को लेकर असमंजस में है। उन्होंने कहा कि हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भी 17 मई को दिए एक बयान में चीनी सेना के हेलीकॉप्टर के दो बार भारतीय सीमा में घुसने की बात कही, जबकि लाहौल स्पीति के पुलिस अधीक्षक ने हाल ही में किसी प्रकार की घुसपैठ से इनकार किया। प्रेम कौशल ने कहा कि मंत्री कुछ कह रहे हैं और प्रधानमंत्री कुछ और कहते हैं, मुख्यमंत्री अलग जानकारी देते हैं और अधिकारी उसके उल्ट बयान देते हैं, जिससे स्पष्ट हो जाता है कि केंद्र और प्रदेश सरकार के मंत्रालयों तथा अधिकारियों के बीच कोई सामंजस्य एवं तालमेल नहीं है, जिसके चलते विश्व में देश की स्थिति और छवि को आघात पहुँच रहा है। कांग्रेस प्रवक्ता ने देश में लगातार बढ़ रही पेट्रोल डीजल की कीमतों को केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर द्वारा उचित ठहराए जाने पर भी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि इस संदर्भ में अनुराग ठाकुर द्वारा दिया गया तर्क, जिसमें उन्होंने सरकारी योजनाओं को क्रियान्वित करने के लिए धन की आवश्यकता को इसका कारण बताया, पूर्ण रूप से बेतुका और हास्यास्पद है। उन्होंने कहा कि वर्तमान केंद्र सरकार आर्थिक मोर्चे पर कोविड 19 महामारी आने से पहले ही पूरी तरह से असफल हो चुकी थी और अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए सरकार के नोटबंदी, जीएसटी, सरकारी उपक्रमों को बेचने के फैसलों ने आर्थिक हालात में सुधार करने के बजाय अर्थव्यवस्था पर विपरीत प्रभाव डाला है।
भारतीय सीमा में चीनी सेना की घुसपैठ को लेकर प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री के बयानों में जो विरोधाभास है, उस विरोधाभास के चलते देश की जनता असमंजस में है। प्रधानमंत्री सच बोल रहे हैं या उनके रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री सच बोल रहे हैं। प्रधानमंत्री कहते हैं चाइनीज़ सेना की घुसपैठ देश की धरती के ऊपर नहीं हुई। विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री कहते हैं कि सेना ने घुसपैठ की। ये एक ऐसी स्थिति है जिसकी वजह से पूरे विश्व में भारत की जो छवि है उसको भी आघात पहुँच रहा है और हमारी जो दूसरे देशों के साथ ये जो घटनाक्रम है इसको लेकर जिस तरीके से मजबूती के साथ देश का पक्ष रखा जाना चाहिए था, उसमें भी किसी न कहीं ना कहीं जो है वो कमज़ोरी आ रही है। ये जो तालमेल का एक अभाव देश की सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और प्रधानमंत्री कार्यालय के बीच में है, ये बहुत आश्चर्यजनक है और देश के लिए बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। इसी प्रकार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सतारह मई को एक बयान जारी कर कहा कि हिमाचल प्रदेश की सीमा में लाहौल स्पीति के साथ लगती जो सीमा है, उसमें चाइना के हेलीकॉप्टर्स ने दो बार घुसपैठ की। लेकिन लाहौल स्पीति के एसपी का हाल ही में बयान आया, जिसमें उन्होंने कहा कि चाइना की तरफ़ से कोई घुसपैठ जो है, वो भारतीय सीमा हिमाचल प्रदेश के अंदर नहीं हुई। तो सेम बिल्कुल उसी तरह की स्थिति हिमाचल प्रदेश के अंदर भी है। मुख्यमंत्री कुछ कह रहे हैं, अधिकारी कुछ कह रहे हैं। सामंजस्य न मुख्यमंत्री और अधिकारियों के बीच है, न ही केंद्र की सरकार के प्रधानमंत्री कार्यालय और दूसरे मंत्रालयों के बीच है। ये बड़ी विचित्र और हास्यास्पद स्थिति है। इसी प्रकार कल एक पत्रकार वार्ता में हिमाचल प्रदेश के वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में हो रही बेतहाशा जो वृद्धि है उसको उचित ठहराते हुए तर्क दिया कि सरकार को कल्याणकारी योजनाओं को जारी रखने के लिए धन की आवश्यकता है, इसलिए पेट्रोल और डीजल की जो कीमतें हैं उनमें बढ़ोतरी करना उचित है। उनका ये तर्क बहुत बेतुका और हास्यास्पद है। वास्तव में कोरोना महामारी कोविड 19 के आने से पूर्व ही वर्तमान जो केंद्र सरकार है, इसकी गलत नीतियों के चलते भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो चरमरा चुकी थी। जितने भी उपाय अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के केंद्रीय सरकार ने किए, चाहे वो नोटबंदी हो, चाहे वो जीएसटी हो, और इसके साथ ही जो सरकारी उपक्रम हैं उनको बेचने का कार्यक्रम हो, इन सभी उपायों को करने के बावजूद सरकार जो है वो अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में पूरी तरह से विफल रही है, पूरी तरह से नाकाम रही है। और सरकार को अगर कोई तरीका, अगर कोई उपाय धन जुटाने का आता है तो वो है जनता को निचोड़ो, हर प्रकार की जो कीमतें हैं, सामान हैं, उनकी कीमतों में बढ़ोतरी करो, फिर वो चाहे तेल की कीमतें हों, खाद्य पदार्थों की कीमतें हों, सीमेंट अथवा अन्य भवन निर्माण के जो सामान हैं।